देखिए माशाअल्लाह, सावन के शुरू होते ही बहुत ही प्यारा मंज़र होता है। और ये सादात किराम, टेढ़ा मेढ़ा ज़िगज़ैग और झाड़ियों से भरा रास्ता। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नए दिन नए वीला के साथ आपकी खिदमत हूँ हाज़िर। आप देख रहे हैं village education paniala. मौसम थोड़ा अच्छा था, बारिश हुई है, सावन का महीना जा रहा है और इस बेहतरीन व्यू में हम आपको लाए हैं पहाड़ी पर। दिखाते हैं आपको इंशाल्लाह, हमारे साथ आखिर तक जुड़ी रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट्स और शेयर ज़रूर करना। चलिए आज की वीडियो का करते हैं आगाज़, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। जो आप इनमें से होते हुए सीधे पहाड़ी की तरफ जाते हैं, ये बहुत ही पुरखतर और तंग सा, इसको हम हटा देंगे और आगे चलते जाएंगे। देखिए माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमने जाना इस तरफ और अब हम पहाड़ी की तरफ चढ़ना शुरू हो चुके हैं। ये देखिए माशाअल्लाह, ये वो सादात इकराम जो नीचे से मैंने आपको दिखाए थे और साथ में ये हाजी बाबा का मज़ार और नीचे वो कीकर और इस साइड पे सूरज की आंख में चोली जा रही है और ये जाल पीलू।
अगरचे अब काफ़ी हद तक नापैद हो चुका है। चले अब मज़ीद इस साइड की तरफ जाते हैं। सूरज बिल्कुल हल्का हल्का सा दिखाई दे रहा है। देखिए हम यहाँ से हो गए हैं, जाना था यहाँ पर, लेकिन अब यही रास्ता बंद हो चुका है। ये रास्ता भी बंद हो चुका है, अब हमने यहाँ से होके जाना है। माशाल्लाह। नीचे आप khaeeyan देख लें, सारी khaeeyan ही khaeeyan हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। और शहर का नज़ारा कुछ ऐसा है। और धूप माशाअल्लाह थोड़ी थोड़ी अपनी झलक दिखा रहा है। सादात किराम माशाअल्लाह। इस साइड पे भी khaeeyan ही khaeeyan देखिए नीचे, और इस साइड पे भी khaeeyan ही khaeeyan। ये आप मुलाहिज़ा किए जाना, सारी khaeeyan ही जहाँ तक आपको नज़र आ रहा होगा ये सारी khaeeyan ही khaeeyan हैं। ये देखिए, ये khaeeyan आप चेक कर लें। यहाँ से व्यू कुछ ऐसा बनता है। अल्लाह अकबर। और ये khaeeyan, यहाँ से इसका व्यू कुछ ऐसा बनता है। और शहर का व्यू देखने से ताल्लुक़ रखता है। फोकस कर लेते हैं थोड़ा सा। ये शहर है, यानी अब आप तकरीबन पहाड़ी पे चढ़ा है। साइड पे शहर का नज़ारा, ये साथ में बागात है थोड़े, और इस साइड पे सारे खजूर और मज़ीद बागात हैं। ये देखिए, ये सारे खजूर और बागात ही बागात हैं। ता हद वसी रकबे पे फैले हुए बागात। और ये सामने है सुर्ख पहाड़ी। माशाअल्लाह, ठंडी ठंडी हवा। और खजूर भी अब तकरीबन पक चुके हैं। इसका ज़िक्र मैं पहले व्लॉग में कर चुका हूँ। आपने वो व्लॉग नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, ज़रूर विज़िट करना। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।
ये वो
पीलू जिसका ज़िक्र मैं कर चुका हूँ। अभी ये इसका जो पौधा है बहुत नापैद हो चुका है। इसकी मिसवाक बड़ी प्यारी होती है और ये मिसवाक करना भी सुन्नत है। इसमें एक पल लगता है वो बहुत अच्छा। और शायर ने भी इसको पंजाबी वाले ने पीलू पत्तियाँ वे हैं, पीलू पखियाँ वे, अब पीलू पखियाँ वे, ये पीलू है।
माशाअल्लाह। अब ये काफ़ी हद तक नापैद हो चुका है, है लेकिन बहुत कम। ये khaeeyan भी आप देख लें। अल्लाहु अकबर कबीरा वलिल्लाहिल हम्द। और ये खजूरें देखिए, तकरीबन आपको दिखाई दे रहा होगा इसका रंग बिल्कुल तब्दील हो चुका और ये पकने के करीब है। जहाँ जहाँ से आपको खजूरें येलो येलो की कलर दिखाई दे रही है, तकरीबन पक चुकी हैं माशाअल्लाह। ये चूँकि मुहर्रम का महीना शुरू है, इसलिए अपने मरहुमीन की ईसाले सवाब के लिए उनके कब्रों पे सब सब खजूर की पत्तियाँ डालते हैं ताकि इनको राहत मिले माशाअल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ वजल सबकी मरहुमीन को बख्श कर जन्नत अता फ़रमाए और जो हयात है उनको आखिरत की सोच दिला के मीठा मीठा प्यारा प्यारा मदीना बार बार दिखाए। आमीन सुम्मा आमीन। एक और खाई है, देखिए कितनी गहराई तक गई हुई है। मैं आपको दिखाता हूँ नज़दीक से। ये खाई जो गई हुई है बहुत ही, देखिए अल्लाह अकबर, ये यहाँ से शुरू होती है और देखिए ये यहाँ तक गई हुई है। देखिए यहाँ से शुरू होके दूर तक गई हुई है। अल्लाह अल्लाह। की तरफ भी इस तरह की बहुत सारी khaeeyan हैं। देखिए ये सारी khaeeyan ही khaeeyan हैं। और इस साइड पे भी ये नज़ारा आपको बहुत मिलेगा। ये पीलू, ये भी पीलू का दरख्त और वो भी पीलू और कीकर का दरख्त और ये ढेर सारी khaeeyan। अल्लाह अल्लाह। और देखिए सूरज बिल्कुल हल्का हल्का, इस साइड पे तो बिल्कुल भी नहीं है, धूप बिल्कुल छुप गई है और मौसम हो गया है बारिश वाला। हम पहाड़ी पे चढ़ आए हैं और आपको दिखा रहे हैं अपनी खूबसूरत शहर का खूबसूरत नज़ारा। एंजॉय करें, मज़ा आए तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट्स करना ना भूलिएगा। देखिए माशाअल्लाह यहाँ से मेरा खूबसूरत शहर आपको दिखाई देगा। चलें क्लोज कर लेते हैं। नीचे हमारा शहर paniala.
और ये ढेर सारे खजूर के बागात। ओए, ये तो बड़े ख़तरनाक है। इसमें बंदा गिर गया तो शायद बचे तो बचे। नीचे उतर रहे हैं, लेकिन हमारा मकसूद था आपको शहर का नज़ारा और ऊपर से जो khaeeyan बनी हुई हैं ख़तरनाक वो दिखाना कि ऐसे जगहों पर हाइकिंग करना किसी ख़तरे से कम नहीं है। देखिए ये देखिए, वो ये कितनी ख़तरनाक जगह है। ये पीलू और ये रास्ता आप देख लें कितना तंग है। यहाँ से अगर थोड़ा सा भी आप फिसल गए तो शायद ही नीचे देखें, वो ये देखिए, ख़तरनाक ही ख़तरनाक जगह है। ये देखिए थोड़ा सा रास्ता है यहाँ पर। ये खाई देख लें। सारी हम पहाड़ी पे चढ़े थे तो यहाँ से होते होते इन खाइयों की जगहों में से आप नीचे उतरने की कर रहे हैं। देखिए कितनी डेंजरस जगह है, ख़तरों से भरपूर। नीचे का रास्ता बारिश ने फिसलन वाला बना दिया है। जगह जगह से काफ़ी हद तक रास्ता ख़त्म हो चुका है, क्योंकि बार बार बारिश का जो पानी होता है आता रहता है और ये फिसलन वाली जगह बनती जाती है। अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों का जितना भी शुक्र अदा किया कम जाए कम है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। ये सब कुछ रब ताला ने हमारे लिए ही बनाया है, इसको एंजॉय करें। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने जितनी भी ज़िंदगी अता फरमाई है अच्छे कामों में गुजारें, सच्चों के साथ रहे, सुथरों के साथ रहे और ये चंद रोज़ा ज़िंदगी में खुश करने वाले काम करें, दुनिया के लिहाज से भी और दीन के लिहाज से भी। व्लॉग पसंद तो आगा आप कमेंट ज़रूर करना, लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नए दिन नए व्लॉग के साथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यहाँ से जो हम जाएंगे ये देखिए, ये भी सारी khaeeyan ही khaeeyan, मैं आपको दिखाता हूँ।
इन खाइयों में से होते हुए ये पानी यहाँ से फिर आता है और शहर की तरफ जाता है। देखिए ये वो खाई है जहाँ से पानी आ आके फिर सारा शहर की तरफ जाता है। ये यहाँ से होते हुए फिर शहर के बागात और शहर के दीगर नालों में जाके ज़मीनों को सैराब करता है। बाज़ औक़ात सैलाब जैसी सूरत हाल पैदा हो जाती है, लेकिन अल्लाह अज़्ज़ा वजल के खुफिया तदबीर के सामने हम सारे बेबस हैं। उतर आए हैं ऊपर तो बड़ी ठंडी ठंडी प्यारी प्यारी हवा जा रही थी, लेकिन यहाँ पे गर्मी का माहौल। अम्बूना जी इधर से ये देखिए ये आम खर्चे सौदा का पूछो दी, खर्चे पूछो दी। ये आम हम बेचने की कर रहे हैं और ये कहते हैं कि नहीं बेचना नहीं। चले आगे जाके देखते हैं।